कहानी की शुरुआत होती है एक बेहद शातिर चोर से जिसका नाम था Diabolik. एक रात वो आर्मन नाम की एक ज्वेलरी कंपनी की कड़ी सुरक्षा वाली बिल्डिंग में वहां का सबसे कीमती ताज आर्मन क्राउन चुराने पहुंचा। इसकी सुरक्षा के लिए सिर्फ एक सिक्योरिटी गार्ड मौजूद था और बाकी सब ऑफिस में ताश खेल रहे थे। तब Diabolik खिड़की से चुपचाप अंदर घुसा और उसने सिक्योरिटी गार्ड को बेहोश कर दिया। इसके बाद वो सीधा ताज वाले कमरे में पहुंचा, जिसके बाद वहां का सिक्योरिटी अलार्म बजने लगा। बाकी के गार्ड्स अलार्म सुनकर तुरंत कमरे की ओर भागे, पर वो दरवाजे को खोल नहीं पाए क्योंकि Diabolik ने अंदर से चाबी का छेद बंद कर दिया था। आखिरकार गार्ड्स ने दरवाजे को बम से उड़ाकर अंदर जाने का फैसला किया। इसी दौरान Diabolik तेजी से लोहे की सलाखें काटकर ताज चुराने की कोशिश कर रहा था। जब तक गार्ड्स दरवाजा तोड़कर अंदर आए तब तक Diabolik ताज चुराकर खिड़की से अपने पैराग्लाइडर पर उड़कर भाग निकला। उसने सीधा एक गाड़ी में लैंड किया जो उसकी गर्लफ्रेंड ईवा चला रही थी और वो दोनों तेजी से फरार हो गए। फिर अगली शाम आर्मन कंपनी ने अपने जेवर दुनिया को दिखाने के लिए एक शो रखा। शो के दौरान पांच डांसर्स ने आर्मन के बेहतरीन जेवर पहनकर परफॉर्मेंस दी। इन जेवरों को देखकर बड़े बड़ों के होश उड़ गए थे। इस दौरान हॉल के चारों ओर पुलिस वाले तैनात किए गए ताकि फिर से चोरी ना हो सके। लेकिन फिर परफॉर्मेंस के बीच अचानक से लाइट चली गई। तब एक पुलिस वाले ने डांसर्स को अपने साथ एक सुरक्षित कमरे में चलने को कहा। जल्द ही लड़कियों को एक छोटे से कमरे में लाया गया जो असल में एक ट्रक का पिछला हिस्सा था। पुलिस वाले ने लड़कियों को ट्रक में बंद कर दिया और फिर ट्रक चला कर ले गया। तब ये खुलासा होता है कि ये पुलिस वाला कोई और नहीं बल्कि Diabolik ही था। थोड़ी दूर जाते ही उसने लड़कियों से सारे कीमती जेवर उतरवा लिए और उन्हें सड़क के बीचों बीच छोड़कर भाग गया। इसके बाद वो लड़कियां पास के ही एक बार में गई ताकि वो किसी को फोन कर सके, पर फिर वहां एक लड़का उन्हें छेड़ने लगा। तब लड़कियों ने अपनी असलियत दिखाकर उस लड़के को मजा चखा दिया। असल में वो डांसर्स नहीं बल्कि अंडरकवर एजेंट्स थी जिन्हें Diabolik को फंसाने का मिशन दिया गया था। फिर उनकी लीडर एजेंट बुराव ने इंस्पेक्टर गिंको को फोन किया। गिंको वही इंस्पेक्टर था जो पिछले कई सालों से Diabolik को पकड़ने की कोशिश कर रहा था। एजेंट बुराव ने उसे बताया कि काम पूरा हो चुका है और तब ये खुलासा होता है कि गिंको ने पूरा शो Diabolik को पकड़ने के लिए ही रखा था। उधर Diabolik और ईवा अपने खुफिया अड्डे पर पहुंचे जो कि पहाड़ के अंदर बना था। वहां जाकर दोनों ने चोरी की खुशी में शराब पी और एक दूसरे को चूम लिया। अब तक उन्होंने काफी संपत्ति इकट्ठा कर ली थी, इसीलिए ईवा ने कहा कि उन्हें घूमने जाना चाहिए, पर Diabolik ने इनकार कर दिया और उसे अपनी अगली चोरी का प्लान बताने लगा। इस दौरान पुलिस जेवरों को ट्रैक करते करते पहाड़ तक आ पहुंची, पर आगे उन्हें कोई रास्ता दिखाई नहीं दिया। गिंको ने हिसाब लगाया कि चोर इसी पहाड़ के अंदर छिपे हैं। उसने अपने आदमियों को पहाड़ी पर बॉम्ब लगाकर छेद करने को कहा। उस छेद से जब वो अंदर घुसे तो एक सुरंग के जरिए वो चोरों की ओर बढ़ने लगे। वहीं Diabolik और ईवा ने उन्हें सीसीटीवी कैमरा से देख लिया और वो सारे जेवर वहीं छोड़कर खुफिया रास्ते से भाग निकले। जब तक गिंको की टीम अंदर पहुंची तब तक वो भाग चुके थे, इसीलिए सभी पुलिस वाले खुफिया रास्ते से उनका पीछा करने लगे। उधर भागते हुए ईवा का पैर कुछ पत्थरों में फंस गया और उसने मदद के लिए Diabolik को आवाज लगाई, मगर Diabolik पकड़े जाने के डर से ईवा को वहीं अकेला छोड़कर भाग निकला।
ईवा को उसके धोखे पर बहुत गुस्सा आया और वो अकेले ही अपना पैर निकालने की कोशिश में लगी रही, मगर जब तक उसका पैर निकला तब तक पुलिस वाले पीछा करते हुए उसके करीब पहुंच गए। ईवा समझ गई थी कि अब उसके पास भागने का समय तो नहीं है, इसीलिए वो पहाड़ी पर चढ़कर पानी में कूद गई। चोर तो पुलिस के हाथ से निकल गए, पर फिर उन्होंने उनके अड्डे की तलाशी ली। तलाशी लेने पर उन्हें करोड़ों का माल मिला, जैसे बेशकीमती पेंटिंग्स, हीरे, जेवर और सोना। इसी के साथ गिंको को वहाँ क्लेवरविल शहर के बाहर मौजूद एक पुराने बिल्डिंग का नक्शा मिला। उसे शक हुआ कि शायद ये भी Diabolik का अड्डा होगा, इसीलिए वो वहाँ जांच करने के लिए पहुंचा। वहाँ जाकर गिंको और उसके साथ ही अलग अलग दिशाओं में बट गए। तलाशी लेते हुए अचानक एक ऑफिसर ने एक ऐसा दरवाजा खोल दिया जो बेसमेंट की ओर जाता था। नीचे पहुंचकर उन्होंने देखा कि ये वही जगह है जहां Diabolik अपने मिशंस में भेस बदलने के लिए अलग अलग मास्क बनाता था। इतना कुछ मिलने के बावजूद भी गिंको ने अपनी टीम को कुछ भी छूने से मना कर दिया, क्योंकि वो जानता था कि Diabolik वहां वापस जरूर आएगा। इसके बाद हम एल्टिया नाम की औरत को देखते हैं जो वैलनबर्ग की राजकुमारी थी। अब एल्टिया गिंको से मिलने सीधा पुलिस स्टेशन पहुंची और तब यह खुलासा होता है कि वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे। बातों बातों में एल्टिया ने कहा कि उन्हें अपने प्यार का इजहार पूरी दुनिया के सामने कर देना चाहिए, पर गिंको ने कहा कि जब तक वो Diabolik को नहीं पकड़ लेता तब तक उन्हें बात छुपा कर रखनी होगी। फिर एल्टिया ने उसे अपनी पार्टी में बुलाया जहां वो अपना बेशकीमती नेकलेस पहनने वाली थी और वो चाहती थी कि गिंको उसकी रक्षा के लिए वहां मौजूद रहे। वहीं दूसरी ओर रात को Diabolik अपने अड्डे पर पहुंचा, पर बाहर से उसने कुछ पुलिस वालों की आवाज सुन ली। आज रात की ड्यूटी एजेंट रोलर की थी। थोड़ी देर बाद Diabolik ने अचानक से दरवाजा खोल दिया तो रोलर ने उस पर अंधाधुंध गोलियां चला दी, पर असल में वो Diabolik पर नहीं बल्कि शीशे पर गोली चला रहा था। उधर गोलियों की आवाज सुनकर बाहर मौजूद पुलिस वाले तुरंत भागकर अंदर आ गए। उन्होंने देखा कि रोलर जमीन पर बेहोश पड़ा था और Diabolik अपनी मास्क बनाने की मशीन लेकर फरार हो गया था। ये खबर सुनकर गिंको को धक्का लगा, पर उसने हार नहीं मानी। अगले दिन उसे मिनिस्टर ऑफ जस्टिस ने आगे के प्लान पर चर्चा के लिए बुलाया। इस बातचीत के दौरान अचानक उन्हें ईवा का फोन आया। उसने गिंको को ऑफर दिया कि वो Diabolik को पकड़ने में उसकी मदद कर सकती है, पर बदले में उसे सही सलामत दूसरे देश में पहुंचाना होगा। ईवा ने उन्हें सोचने के लिए तीस मिनट का समय दिया। तब मिनिस्टर ने गिंको से कहा कि उनका असली शिकार तो Diabolik है, इसीलिए उन्हें ईवा का ऑफर मान लेना चाहिए। पर गिंको के दिमाग में तो कुछ और ही चल रहा था। बाद में उसने अपने साथियों को प्लान बताया कि वो ईवा को फोन करके उससे बात करेगा और तब तक उसकी टीम ईवा की लोकेशन का पता लगाकर उसे गिरफ्तार कर लेगी। फिर तीस मिनट बाद ईवा ने गिंको को फोन किया और गिंको जैसे तैसे करके बात आगे बढ़ाता रहा। जल्द ही उसकी टीम लोकेशन ढूंढकर वहां पहुंची तो उन्होंने देखा कि ईवा तो फोन बूथ से कॉल कर रही थी, पर ईवा ने पुलिस वालों को देख लिया और वो बड़ी चालाकी से नीचे बनी सुरंग से गायब हो गई। एक बार फिर पुलिस वालों के हाथ कुछ नहीं लगा। वहीं दूसरी ओर Diabolik के अड्डे पर सार्जेंट एलेना की टीम चोरी के जेवरों की जांच कर रही थी। तभी एलेना ने देखा कि उनमें से एक ब्रेसलेट गायब था।
उसने तुरंत ये खबर गिंको को दी और गिंको ने कहा कि ये ब्रेसलेट जरूर ईवा के पास होगा। गिंको ने अपनी टीम को ब्रेसलेट ट्रैक करने को कहा और उसकी बात सच निकली। जल्द ही एजेंट रोलर ने ईवा की लोकेशन पर पहुंचकर उसके सर पर बंदूक रख दी, लेकिन अचानक से ईवा ने उस पर हमला करके उसकी बंदूक छीन ली और फिर उसी की गाड़ी लेकर भाग निकले। कुछ पलों बाद पाल्मर पुलिस वालों के साथ वहां पहुंचा तो उसने देखा कि रोलर जमीन पर पड़ा था और तो और उसने ईवा के हाथ से ब्रेसलेट भी चुरा लिया था। उसकी इस गलती की वजह से अब वो ईवा की लोकेशन का पता नहीं लगा पाएंगे, इसीलिए गिंको ने अब रोलर को बाहर के मिशंस पर जाने के लिए मना कर दिया। बदले में उसे सार्जेंट एलेना की मदद करने का काम दिया गया। दूसरी ओर मिनिस्टर के ऑर्डर ना मानने की वजह से गिंको को काफी डांट सुननी पड़ी। इस बार मिनिस्टर ने उसे कैसे भी करके ईवा के साथ मिलकर Diabolik को ढूंढने का हुक्म दिया। अब कोई चारा नहीं था, इसलिए गिंको ने अखबार में कोड वर्ड्स के जरिए ईवा तक अपना संदेश पहुंचाया। उसे पढ़कर ईवा ने उसे शाम को मिलने बुलाया। गिंको से मिलकर उसने बताया कि Diabolik के धोखे से वो टूट चुकी है और अब उसे किसी भी हाल में बदला चाहिए। उसने गिंको को अपना प्लान बताते हुए कहा कि Diabolik अपना चोरी का माल लेने वापस जरूर आएगा। ईवा ने गिंको से कहा कि उसे पूरे अंडरवर्ल्ड में ये बात फैलानी होगी कि पुलिस सारा लूट का माल एक सुरक्षित जगह पर ले जा रही है। जब ये बात Diabolik तक पहुंचेगी तो वो चोरी का माल लेने जरूर आएगा। असली माल बिना ज्यादा सिक्योरिटी के एक आम सी गाड़ी में होगा ताकि वो पूरे तरीके से Diabolik को धोखा दे सकें। Diabolik पुलिस वाली गाड़ी का पीछा करेगा और पुलिस उसे एक सुरंग की ओर ले जाएगी। वहां मौका देखते ही पुलिस उसे चारों ओर से घेर कर पकड़ लेगी। गिंको ने अगले ही दिन से इस प्लान पर काम करना शुरू कर दिया। उसने एक अंडरकवर एजेंट की मदद से ये खबर पूरे अंडरवर्ल्ड में फैला दी ताकि Diabolik तक खबर पहुंच जाए। इसके बाद गिंको एल्टिया से मिला और उससे कहा कि वो उसकी पार्टी में नहीं आ पाएगा क्योंकि उसी दिन उसे Diabolik को पकड़ने जाना है। पर उसने वादा किया कि वह एल्टिया के नेकलेस की हिफाजत के लिए अपने सबसे काबिल ऑफिसर को भेजेगा। आखिरकार प्लान का दिन आ ही गया। अल्टिया ने पार्टी के लिए शहर की सबसे अच्छी मेकअप आर्टिस्ट को बुलाया। वहीं मिशन के लिए स्पेशल फोर्सेस के कई जवानों को बुलाकर प्लान समझाया गया। फिर उसने असली माल वाली गाड़ी को चलाने के लिए किसी ऑफिसर को आगे आने को कहा तो रोलर ने कहा कि गाड़ी वो चलाएगा। एलेना ने उसे रोकने की कोशिश की क्योंकि इस बार गलती की कोई गुंजाइश नहीं थी, पर रोलर अपनी पिछली गलतियों को सुधारना चाहता था, इसीलिए उसने ही गाड़ी चलाने का फैसला किया। इसके बाद रोलर की गाड़ी में सारा माल भर दिया गया और जाने की तैयारियां होने लगी। गिंको के इशारे पर पुलिस की सुरक्षा वाली गाड़ी अड्डे से निकल पड़ी। कुछ ही समय बाद रोलर भी अपनी गाड़ी लेकर उल्टी दिशा में निकल पड़ा। जैसे ही पुलिस वालों की गाड़ियां सुरंग में पहुंची तो अचानक सुरंग का दरवाजा बंद हो गया और वो सभी बेचारे वहीं फंस गए। तभी धुएं से एक आदमी निकला और सबने अपनी बंदूकें तान ली, मगर ये तो सिर्फ एक पुतला था। उधर पार्टी में एल्टिया अपना नेकलेस लेने गई, लेकिन नेकलेस तो चोरी हो गया था। तभी हम देखते हैं कि रोलर हाईवे से हटकर एक खुफिया जंगली रास्ते की ओर निकल पड़ा था। कुछ समय बाद वो एक जगह पर पहुंचा जहां उसकी मुलाकात ईवा से हुई। तब ये खुलासा होता है कि ईवा तो अल्टिया की मेकअप आर्टिस्ट का भेस बनाकर गई थी।
और वो उसका नेकलेस चुरा कर ले आए। इसके बाद रूलर ने भी अपना मास्क उतारा और, और खुलासा हुआ कि ये कोई और नहीं बल्कि Diabolik ही था। तब इस बात से पर्दा उठता है कि शुरुआत से ही ये सारा प्लान Diabolik का ही था। उसने जानबूझकर ईवा को अकेला छोड़ा ताकि गिंको के मन में शक पैदा हो। उधर ईवा भी पानी में कूद कर एक खुफिया रास्ते से बच निकली। इसके बाद जब Diabolik का सामना रूलर से हुआ तो उसने रूलर को मार डाला और उसके चेहरे का मास्क बनाकर खुद रूलर की जगह लेट गया। इसी तरह उसने पुलिस के हर कदम पर नजर रखी और अब सारा माल उन्हीं के पास था। इसी के साथ वो दोनों सारा लूट का माल लेकर फरार हो गए। उधर गिंको को सारा मामला समझ आया तो उसे बहुत पछतावा हुआ, क्योंकि ना तो वो चोरों को पकड़ सके और ना ही एल्टिया का नेकलेस बचा पाए। वहीं Diabolik और ईवा अपने आलीशान बंगले में मजे की जिंदगी गुजार।